जय गुजरात, जय बिहार। बोलिए भारत माता की, भारत माता की। आप सब लोग यहाँ इस राज्य के माननीय मुख्यमंत्री और इस देश के दैदीप्यमान नेता हमारे मान्यवर श्री नरेंद्र मोदी जी, जो कल से तीन दिनों तक यहाँ अनशन पर बैठे हुए हैं, मैं बिहार की जनता की ओर से गुजरात वासियों के लिए संदेश लेकर के आया हूं। बिहार सरकार के हम कई मंत्री, कई विधायकगण हमारे प्रदेश अध्यक्ष के नेतृत्व में हम यहाँ वह आशीर्वाद बिहार की जनता का नरेंद्र भाई को अर्पित किए हैं। आज यहाँ मंच पर विराजमान हमारे पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और जहां से मैं विधायक हूं, जिस प्रदेश का, जिस क्षेत्र से भागलपुर बड़ा ही बदनाम नाम लोग कहा करते थे, लेकिन भागलपुर ने जो मिसाल कायम किया है ये भी आपको देखने लायक है। और भागलपुर के हमारे लोकप्रिय सांसद सैयद शाहनवाज हुसैन जी भी आज मंच पर विराजमान है। यहाँ बलबीर पुंज साहब है, महेश चंद्र शर्मा जी हैं, विजय गोयल जो हमारे राष्ट्रीय महामंत्री हैं, हमारे ऐसे तमाम स्मृति ईरानी जी, हमारे बिहार से आए हुए डॉक्टर सीपी ठाकुर जी, प्रेम kumar जो हमारे नगर विकास मंत्री हैं, यहाँ बैठे हुए हैं रामेश्वर चौरसिया, ऐसे सभी केंद्रीय नेतृत्व और बिहार के आए हुए सभी विधायकगण, मंत्रीगण, गुजरात प्रदेश के सभी मंत्रीगण, विधायकगण, सांसदगण, हमारे मित्र विजय रूपानी जी, रूपाली जी और सभी यहाँ आप सारे लोग जो इस स्वास्थ्य ये Sadbhavna Mission का जो साथ देने के लिए आप लोग यहाँ बैठे हुए हैं, आप सबको मैं अपनी ओर से, बिहार सरकार और बिहार की जनता की ओर से आपका नमन करता हूं, नरेंद्र भाई को नमस्कार करता हूं कि आपने देश और दुनिया में एक मिसाल कायम करने का काम किया है। मुझे लगता है कि जिस गुजरात के नाम से, जो गुजरात आज दुनिया में विकास का एक दूसरा नाम जाना जाता है, गुजरात ने जो काम करके दिखाया है दस साल के अंदर में भारतीय जनता पार्टी के इस सरकार में, नेतृत्व में, भाई नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में, मैं ये कह सकता हूं कि आज बिहार भी उनके ही, उनकी प्रेरणा से बिहार की सरकार भी आज चार चांद लगाने के लिए खड़ी है। बिहार में भी विकास की कई पंखुड़ियां आगे बढ़ी है। बिहार आज विकास की किरण में काफी आगे बढ़ी है।
आज बिहार के भी रहनुमा, बिहार के हमारे माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री जो विदेश में गए श्री सुशील कुमार मोदी जी, हम सब लोगों ने मेहनत करके बिहार को सींचने का काम किया है। गुजरात में जब चौहत्तर, तिहत्तर और चौहत्तर के अंदर, उस समय जब यहाँ नवनिर्माण समिति, मैं उस समय भी वहाँ यहाँ आया था, नवनिर्माण समिति ने आह्वान किया था भ्रष्टाचार के खिलाफ, महँगाई के खिलाफ। मुझे याद है उस समय हम सारे लोगों ने लोकनायक जयप्रकाश के नेतृत्व में, उस समय बिहार के छात्रों ने, युवा शक्ति ने इस देश के अंदर भ्रष्टाचार और महँगाई के खिलाफ गुजरात और बिहार ने इस तरनाई को, इस अंगड़ाई को आगे लाने का काम किया था। देश के अंदर जो आपातकाल इंदिरा गांधी की तानाशाही हुई, लोकनायक जयप्रकाश के नेतृत्व में आपातकाल का भी विरोध करके बिहार और गुजरात ने देश में एक मिसाल कायम किया और पूरी दुनिया इसको देखती है, देख रही है, इतिहास बन गया है। देश में दूसरी आजादी अगर लाने का काम किया तो ये गांधी की साबरमती गुजरात ने और गांधी की कर्मभूमि बिहार ने। मैं आप सबको गांधी की इस भूमि को प्रणाम करता हूं कि जिस भूमि ने इस प्रकार का पुत्र दिया, यहाँ नरेंद्र भाई बैठे हुए, नरेंद्र भाई जैसे लोग जिन्होंने देश को शांति और Sadbhavna के लिए, एकात्मता के लिए, राष्ट्रीय एकात्मता और अखंडता, भारत की संस्कृति, भारत की परंपरा, सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मां कश्चित् दुख भाग भवेत्। सभी सुखी हो, सभी आरोग्य रहे, सभी भद्र हो, सभी एकजुट रहे, सभी एक दूसरे की पीड़ा में पीड़ित मानवता की सेवा करें। ये नरेंद्र भाई ने करके दिखाया है। जो आज टिप्पणी करते हैं, जिन्होंने नरेंद्र भाई को इतना टिप्पणी करके, लेकिन नरेंद्र भाई चुप रहे, शांत रहे और विकास की गंगा को बहाते रहे। जहां बंजर था वहां नर्मदा को बहाने का काम किया। यह है नरेंद्र मोदी जी की करतूत। गगना गगना करम, गगन का आकार गगन के जैसा होता है। नरेंद्र मोदी का आकार आज एक ऐसा आकार ले लिया है जो पूरी देश और दुनिया इसको कबूल रही है। भाई और बहनों, मैं नरेंद्र मोदी जैसे हमारे मुख्यमंत्री को, नरेंद्र मोदी जी यहाँ मंच पर विराजमान है, नरेंद्र मोदी जी को जो सचमुच में एक अटल विश्वास के साथ नरेंद्र मोदी जिंदाबाद का नारा आप लोग लगा रहे हैं। भारत जिंदाबाद, भारत अमर, और भारत के लिए भारत का सपूत, गुजरात का सपूत नरेंद्र मोदी ने न केवल गुजरात की जनता को एकत्रित किया है, न केवल गुजरात की जनता में शांति और Sadbhavna का Mission कायम किया है, पूरे देश, बिहार हो या पूरा मुल्क, आज नरेंद्र मोदी जी को पूरा देश उनके सामने नतमस्तक है, पूरा देश उन्हें आशीर्वाद दे रहा है कि आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं। भाई नरेंद्र मोदी जी, जिसने बिहार में भी जाकर के, अगर बिहार में आज हम आगे आए हैं, भारतीय जनता पार्टी आगे आई है, तो नरेंद्र मोदी जी का वो गांधी मैदान पटना में जो वो सभा हुई थी, जिस सभा में इन्होंने गुजरात से आकर के और बिहार के लिए जो उन्होंने हृदय रख दिया, आज बिहार में भी अगर बिहार में विकास के कारण बिहार में जनता ने दूसरी बार एनडीए को मत दिया, तो उसमें नरेंद्र भाई का आशीर्वाद भी, नरेंद्र भाई का भी सहयोग बिहार की जनता के साथ था और इनके नेतृत्व में आज बिहार भारतीय जनता पार्टी निश्चित रूप से आगे बढ़ रही है। हम विकास की किरण को वहां आगे बढ़ा रहे हैं। हमारी प्रेरणा नरेंद्र भाई हैं। हमारे प्रेरणा के स्रोत जहां अटल जी, आडवाणी जी ऐसे नेता हैं, शीर्षस्थ नेता, वहीं नरेंद्र भाई जैसे लोगों ने शांति और Sadbhavna के साथ इस देश के अंदर प्रजातंत्र को, गांधी के बाद अगर दूसरा कोई व्यक्ति जिन्होंने प्रजातंत्र को समझा है इस साबरमती के धाम में, तो उन्होंने कहा है, गोस्वामी तुलसीदास जी की वो पंक्ति, जासु राज प्रभु प्रजा दुखारी, सो नृप होई नरक अधिकारी। जिस राज में प्रजा दुखी होता है उस राज का राजा नरक का अधिकारी नहीं होता। गोस्वामी तुलसीदास जी की उक्ति को नरेंद्र मोदी जी ने जिस प्रकार से आज यहाँ लाने का काम किया है, पूरी देश आज एकात्मता के स्वर से गूंज रहा है। गांव देहात शहर, आज पूरे बिहार, पूरा देश आज इनके साथ है। मैं नरेंद्र मोदी जी को, अपने नेता को कहना चाहता हूं कि मोदी जी, अब आपका ये विशाल काया निश्चित रूप में देश की जनता आपको स्वीकार कर रही है। जिन लोगों ने भी आप पर टिप्पणी किया है वो समझ चुके हैं कि आप क्या करने वाले हैं। आपने शांति, Sadbhavna, हर जाति, वर्ग, हर संप्रदाय के लोगों के लिए काम किया है। आपने सबका दिल जीतने का काम किया है। इसलिए नरेंद्र भाई को आज बिहार के तरफ से मैं पुनः शुभकामना देते हुए, पूरे देश की जनता का आशीर्वाद आपको लगे, आप दीर्घायु हो और भगवान से यही प्रार्थना करते हुए कि आपने पूरे देश को मजबूत बनाने का एक मिसाल कायम किया है जो दुनिया इसको सदियों तक याद रखेगी। इन्हीं शब्दों के साथ मैं आपको पुनः नमस्कार करते हुए, समस्त गुजरात वासियों को मैं प्रणाम करते हुए कि गुजरात आज देश का मॉडल बना है, बिहार उस पंक्ति पर भी अग्रसर हुआ है। मैं चाहता हूं कि नरेंद्र भाई गगना गगना करम, गगन का आकार गगन के जैसा, नरेंद्र भाई का आकार नरेंद्र के जैसा होगा। ये देश फिर से उनके नेतृत्व में जो गुजरात आगे बढ़ा है, ये देश आज उन्हें याद रखेगी और देश उनके साथ रहेगा, ऐसा विश्वास है। जय भारत, जय बिहार, जय गुजरात, जय गुजरात, वंदे मातरम। नमस्कार।